डंकी और प्रभास की लड़ाई के पेच दिन ब दिन और उलझते हुए नजर आ रहे हैं। पहले तो सिर्फ बात एक डेट पर अड़े रहने की थी, लेकिन जैसे जैसे रिलीज की डेट नजदीक आई वैसे वैसे असली जंग का खुलासा हुआ कि ये क्लैश सिर्फ बॉक्स ऑफिस की चार दीवारियों में पैसा कमाने तक सीमित नहीं है, बल्कि इससे कई गुना ज्यादा है। जैसे कि स्क्रीन्स का बंटवारा, एडवांस बुकिंग का खेल और एक दूसरे के गढ़ में धाक जमाने का मेल। अभी तक लग रहा था कि शाहरुख के लिए नॉर्थ की बाजी जीतना आसान है, लेकिन साउथ में थोड़ा मामला डामाडोल हो सकता है। मगर अब समझ आ रहा है कि शाहरुख को यूं ही किंग खान नहीं बोलते। ये लगभग तय माना जा रहा है कि शाहरुख की पिछली फिल्म जवान डंकी को साउथ बेल्ट में फायदा पहुंचाने वाली है। वो कैसे, चलिए आपको विस्तार से समझाते हैं। नंबर वन, साउथ सितारों के साथ काम करना। जवान ने नॉर्थ बेल्ट के साथ साथ साउथ बेल्ट में भी काफी अच्छी कमाई की थी और इसकी सबसे बड़ी वजह थी फिल्म में कई साउथ सितारों का होना। शाहरुख के ऑपोजिट फिल्म में नयनतारा दिखी थी, जो साउथ सिनेमा का जाना माना चेहरा है। मेन विलन के तौर पर विजय सेतुपति नजर आए थे। इन सब के अलावा फिल्म में प्रियमणि और योगी बाबू भी थे। इससे साउथ का अच्छा खासा बेस पहले ही बन चुका है और डंकी के सपोर्ट में ये सभी सितारे भी उतर सकते हैं। नंबर टू, साउथ के डायरेक्टर के साथ कोलैब। जवान में शाहरुख खान ने न सिर्फ साउथ के एक्टर्स के साथ काम किया था, बल्कि इस फिल्म के लिए उन्होंने साउथ फिल्म इंडस्ट्री के डायरेक्टर के साथ भी कोलैब किया था। वो डायरेक्टर थे अटली कुमार, जो वहां के एक हिट डायरेक्टर हैं। ऐसे में शाहरुख खान का नाम पहले से ही अटली की नई फिल्म से जुड़ रहा है। ऐसे में शाहरुख ने एक रिदम बना रखी है जो डंकी के साथ कॉन्स्टेंटली चल सकती है। एंड नंबर थ्री, साउथ में जबरदस्त प्रमोशन। जवान को प्रमोट करने के लिए शाहरुख ने चेन्नई में एक ग्रैंड इवेंट भी लॉन्च किया था, जहां उनके लिए लोगों का जबरदस्त क्रेज भी देखने को मिला था। इस दौरान शाहरुख खान साउथ के लोगों से रूबरू हुए थे। वहीं ये सभी चीजें अब डंकी को साउथ में फायदा पहुंचा सकती है और डंकी साउथ में भी बढ़िया परफॉर्म कर सकती है। वहीं अगर ऐसा होता है तो इसका सीधा असर प्रभास की सालार पर पड़ेगा। साउथ प्रभास का अपना गढ़ है, तो हो सकता है कि वहां उन्हें डंकी की वजह से ज्यादा नुकसान ना हो, लेकिन इतना तो तय है कि जवान के बाद वहां शाहरुख का जो क्रेज बढ़ा है उसकी वजह से सालार को कुछ ना कुछ तो नुकसान उठाना पड़ेगा ही।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।